पुझे गुरुदेयों के चड़नों में सत-सत वंदन, सत-सत नमोस्तू, नमोस्तू, नमोस्तू सकल दिगंबर जिन समाज की और से मैं भावना वेक्त करना चाहता हूँ पुजन करते हैं, वंदन करते हैं, मलेश्वर की इस धरा पर आपको नमन करते हैं मनलेश्वर समाज की बस यही भावना आप स्वस्थ दिर्गाई होकर यही करते रहे धर्मदेशना यही करते रहे धर्मदेशना त्रिकाल नमोस्तू त्रिकाल नमोस्तू पूरा समाज बहुत करत करत है बहुत ही हर्शित है मेरा गुर्दयोग प्रशन है कि समाज, परिवार और सेवा छेतर में हम केसे समवाद इस्थावित करें जिससे विवाद नहीं क्योंकि विवाद कुछ समय बाद बैर का कारण बन जाता है शब्दों का विवाद, बातों का विवाद जिसमें कोई भी एक दूसरे के प्रती कोई बहुत जादा दुश्मनी नहीं लेकिन विजारों बातों के विवाद बैर में बदल जाता है जिसको सुला करने में बहुत दिक्कत आती, तहम कैसे करें समाज, परिवार और सेवा छेतर, मैं सर्वीस करता हूँ वहाँ भी काम में कही ने कही यह दिक्कत दे आती देखे बिवाद को निप्टाने का बड़ा सरल, बिवाद को टालेने का बड़ा सीधा सा तरीका है वो है बैचारीक सहिशनुता का विकाश अपनी हाजमे को थोड़ा ठीक करो लोगों की बातों को हम थोड़ा इग्नोर करना सीख जाए नजर अंदाज करना सीख जाए तरीत प्रतिक्रियान न करे हर बात को शकारात्मक लहजे से देखना सुरू कर दे तो कही विवाद की बात नहीं विवाद कब होता है जब कोई वेक्ती अपनी ही बात पर अड़ा जाता है तब विवाद होता है आपने कुछ कहा मैंने उसे काटा मैंने उसे नकारा आप अपनी बात को सही सिद्ध करने पर तुल गए और मैं आपकी बात को गलत साबित करने में अपनी शक्ती लगा दिया अभी हमारे और आपके भी संवाद हो रहा है तुरत विवाद में परिवर्तन हो जाएगा यदि मैं आपकी बात को आपकी जिगा खड़ा होकर आपकी दिष्टे से स्विकाल लूँ तो विवाद कहा है संवाद संवाद तभी प्रकट होगा जब हम सहीशनू बने चाहे समाज का विशे हो चाहे परिवार का विशे हो या सेवा छेतर जीवान के किजी भी छेतर में इसकी जर्वाद नमोस्तू